Hello viewers, welcome to my YouTube channel आज इस वीडियो में जानिए आप कौन सी बातें सोचना गलत होता है और इनसे बचकर रहना चाहिए किसी एक चीज से जुड़े रहना addiction कहलाता है इसमें सिर्फ नशीले पदार्थी नहीं आते इसके साथ ही कई बार हम कुछ विचारों के साथ भी addict हो जाते है तो चलिए जानते हैं कौन से विचारों से आपको बचना चाहिए ऐसा करने से जीवन खुश्मा बन जाएगा और चुनोतियों से लड़ना आसान हो जाएगा कई बार इंतजार करते रहना कि जो होगा वो आसान ही होगा या फिर इस चीज की उमीद लगाए बैठना कि सब कुछ मेरे अनुसार होगा किसी काम में कोई मुश्किल नहीं आएगी इन बातों के बारे में सोचना गलत है जब तक आप सांस ले रहे हैं उस वक्त तक कुछने कुछ नया सीखते रहना चाहिए हर दिन नई शुरुआत की तरह है अब भी कोई नया बदलाव लाया जा सकता है कभी खुद को ये मत कहिए कि आप रुप गए है क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता अपनी तुनना दूसरों के साथ करना और फिर उनके साथ मकावला करना सबसे गंभीर एडिक्शन है इससे जल्दी बाहर आना चाहिए दूसरों के सामने कहना कि ये जिन्दी की मेरी है इससे जुड़ा हर फैसला आप खुद लेते हैं इतना कहने के बाद चिपके चिपके दूसरों की अनुमती का इंतजार करना गलत है दूसरों की कही हर बात को निजी तोर पर लेना और उसे लेकर ड्रामेटिक हो जाना है किसी ने कुछ का है तो उसे सुनते ही आप रियाक्त करने लगते हैं लडते हैं खुद परिशान होते हैं जबकि होना चाहिए कि जितना प्यार और उसने आप दूसरों को करते हैं उतना ही प्यार खुद को भी करिए अपने विचारों की इज़त करिए उन्हें पसंद करिए इसका नतीजा ये होगा कि आपका जीवन में आगे बढ़ना आसान हो जाएगा इस बात पर विश्वास करने लग प्यार अपना पन भी दे सकते हैं सोचना अच्छी बात है लेकिन हर वक्त सोचते जाने से दिमाग में अजीव विचार आने लग जाते हैं जहां एक तरफ सोचने से सकारात्मक विचार आते हैं वहीं लगाता सोचते रहने से नकारात्मक का बढ़ने लगती है इस बारे मे सिर्फ ख्वाब देखना कि आप क्या बन सकते हैं या आप कहा तक पहुंच सकते हैं सिर्फ सपने देखने से कुछ नहीं होगा उन्हें हासिल करने के लिए कदम भी बढ़ाना चाहिए आगे बढ़िये दूसरों को शमा करिए तो दोस्तों आज मैंने आपको बताया है कि किन बातों को सोचना गलत है और इन से हमेशा बचकर रहना चाहिए अगर आपको मेरे दौरा दे गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेजनों के साथ इस खुलेगा धनेवाद